एनर कॉम्टिटिव क्लासेश में मैं हैमंद कुमार सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं दुस्तो आज हम पढ़ने बाले हैं सामान लिग्यान मिक्स प्रेस्ण का भाग दो मतलब एस्टेटिक जीके का हम कौन सा भाग पढ़ने बाले हैं दो पढ़ने वाले हैं इससे पहले मैंने कल एक पढ़ा दिया आप देखना बहुत अच्छे कुश्चन लिए हैं उसमें बहुत सारा आपका डाटा कंप्लीट हो जाएगा आप वीडियो अच्छे से देखा करो आपको जो भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए रहा करें आप ब मुगल सासकों की मकबरिक करनाटक में इस्तित बनने जीव अभ्यारन समाधी इस्तलों के नाम एवं उनसे संबंदित ब्यक्ति खेल एवं खिलाडियों की संक्या पारती संबिधान में उल्लेकित भासा और दिल्ली इस्तितन उसंधान केंद्र हर कुश्चन अपने आप में कंपलीट होता है कुछ कुश्चन होते हैं कुछ टॉपिक ही कंपलीट होता है ठीक है तो मुगल सासकों के मकबरे बात करते हैं पहला आपको एक ट्रेक याद रखना है कि बावरा हुआ जहांगिर साजां के पुत्र औरंग जेप की बज़े से देप को आपके घर में कोई अगर परिशान कर रहा एक बंदा तो किसी न किसी को तो दिक्कत होती होती है तो बावरा हुआ जहांगिर किसकी बज़े से बोले साजां के पुत्र औरंग जेप की बज़े से ठीक है इस सासकों के नाम की ट्रेक हो गई अब जैसे आप कहीं पर भी रह रहे है तो अपने द दिल्ली से सिकंदर लाहुरा तो देखो बावर से बनेगा बावर और कभी से बनेगा काबुल के बावर का मकबरा कहां पर है काबुल में है तो से बनेगा हुमायूं और दिल्ली में है हुमायूं का मकबरा कहां पर है दिल्ली में है आज से बनेगा अकबर और अकबर का सिक दवाद में है तो तोनों आपको त्यां रखने है तो देखो ये तो ट्रिक पर हो गया कि बाबर काबुल हुमायू दिल्ली अकबर सिकंदरा जहांगीर लाहोर साहजा आगरा और और औरंगजिब औरंगाबाद दौलता है तरिक कैसे पड़ोगे बाबरा हुआ जहांगीर साह अगला कुश्यन बात करते हैं कि करनाटक में इस्तित बनने जीव अभ्यारन है। क्या ट्रिक बोलोगे बनाराश्टीवी। क्या ट्रिक याद रखना है बनाराश्टीवी। अगला तीसरा कुश्यन बात करते हैं प्रमुक ब्यक्ति एवं उनके समाधी इस्तित अब ट्रिक को समझो। आप कहीं पर जाओगे किसी से मिलने ठीक है। तो उसकी घर पर लिखा रहता है जैसे अंबे विला, गडेश विला। तो और आप वहाँ पर जाओगे तो कोई न कोई व्यक्ति मिले गई आपको। आप वहाँ पर देखोगे क्या क्या हो रहा है। तो ट्रिक समझो। बोले राम की विला में एक ज्यानी किसान चौधरी की बीरा से मिला। वहाँ उसे अभै मौरा का सजानागू मरा मिला। तीक है आप राम की विला में गए थे एक ज्यानी से मिलने। वहाँ कौन मिला था किसान चौधरी की बीरा मिली थी। वहाँ आपने क्या देखा था अभै मौरा का सजानागू मरा मिला था। चेत्र में अम्बे का साथ सई, हम अम्बे मा की पूजा कब करते हैं, चेत्र में, बोले संक और नाव। अब पूरी ट्रिक को ऐसे बोलना है आपको, बोले राम की बिला में एक ज्यानी किसान चौदरी की बीरा से मिला, वहाँ उसे अभैम औरा का सजाना गू, मरा मिला, चेत में अम्बे का साथ सई, संक और नाव। ठीक है, देखो रा से बना राजगाट, मा से बना महात्मा गांदी, राजगाट महात्मा गांदी का समादी स्तल है, पहले ट्रिक पे आंसर देख लिया करो, विजय घाट लाल बहादुर सास्ति, एकता स्तल ग्यानी जेल सिंग, किस प्यारी लालनन्दा, महाप्रियान घाट राजगाट प्रसाद, चेत्रा भूमी अम्बेटकर, सांतिवन जवाहर लालनहरू, सक्तिस्तल इंद्रा गांदी, संकर्द्याल सर्मा करम भूमी, क्यार नारायन उदै भूमी, ठीक है, ये तो ट्रेक हो गई, पढ़ना कैसे है, व हम नीचे देख लेते हैं के राजगाट महात्मा गांदी, विजेगाट लाल भादुर सास्त्री, एकता इस्थल ग्यानी जेल सिंग, किसान घाट चौदरी चरण सिंग, भीर भूमी राजीव गांदी, अभै घाट मुरार्ची देशाई, समता इस्थल जग जीवन राण, ठीक है यहात है, आगे नारायन घाट गुलजारी लालनन्दा, महा प्रयान घाट डॉक्टर राजिन प्रसाथ, चैत्रा भूमी अंबेटकर, सान्तिवन जवाहलाल लहरू, सक्ति इस्थल इंद्रा गांधी, कर्म भूमी, संकर्द्याल सर्मा, उदै भूमी, कियार नारायन ठीक है, और इस्मरती इस्थल इंद्र कुमार गुजराल का है, और सदेव अटल, अटल विहरी वाजपेजी का है, ठीक है यहां तक, अगला कुश्चन बात करते हैं, खेल एवं खिलाडियों की संक्या, कि किस खेल में कितने खिलाडी होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है, कि पोलो में चार होते हैं, बास्केट वॉल में पांच, बॉली वॉल में छे, नेट वॉल में साथ, और बाटर पोलो में भी साथ होते हैं, और कवड़ी में भी साथ होते हैं, जिमनास्टे काठ, खोको नौ, बेस्वॉल में भी नौ होते हैं, किरकेट होकी फुटबॉल में 11 होते हैं और रगवी फुटबॉल में 15 होते हैं कैसे पढ़ोगे बोले पोलो 4, बास्केट बॉल 5, बॉली बॉल 6, नेट बॉल 7, जिमनास्टिक 8, खोको 9, किरकेट होकी फुटबॉल 11, रगवी फुटबॉल 15 पिर आप पलट के बोलोगे बाडर पोलो कबड़ी में भी साथ होते हैं और बेस वाल में नौ होते हैं ठीक है अगला कुश्चन है था हमारा के संबेदान में भासा से संबंदित तो आपको ध्यान रखना है कि मूल संबेदान में चौद्रे भासा थी और अब 22 भासा है दो चौद्रे कौन सी थी देखो जैसे मैं पढ़ रहा हूँ आप वैसे ही एक बार बोलो आपको याद हो जाएंगी बोले असमी बंगाली असमी बंगाली कनण कस्मीरी कनण कस्मीरी संसक्रत मल्याला मराठी तमिल तेलगू उडिया और्दू पंजापी हिंदी गुजराती दे कैसे बोलोगे असमी बंगाली कनण कस्मीरी संसक्रत मल्याला मराठी तमिल तेलगू उडिया और्दू पंजापी हिंदी गुजराती तो ये हमारी चौद्र हो गई पिर आगे बोलना है बोले 212 संबिदान संसोधन उननी सो सरसट में हुआ था जिसके नहीं तैत σिंदी जोड़ी गई थी 21 SS का मतलब क्या है संब्यदान संसुदन 21 संब्यदान संसुदन कब हुआ था 1960 में उसमें कौन सी जोड़ी थी सिंधी तो अब खित्ती हो गई पंद्रे 71 संब्यदान संसुदन 1992 में हुआ था जिसमें नेपाली मनीपुरी और कोंकडी जोड़ी कैसे का होगे के 21 संब्यदान संसुदन 1960 में हुआ जिसमें सिंधी जोड़ी 71 संब्यदान संसुदन 1992 में हुआ जिसमें नेपाली मनीपुरी और कोंकडी जोड़ी 92 संब्यदान संसुदन 2003 में हुआ जिसमें बोडो डोंगरी मेतली और संथाली जोड़ी कितनी हो गए पूरी 22 चीक है अब दिल्ली में कौन-कौन से अनुसंधान है तो आपको ध्यान रखना है बोले हाईवे अनुसंधान दिल्ली में है एंटिवायटिक दिल्ली में है टेक्टर दिल्ली में है मौसम बैदर दिल्ली में है आयरवेज दिल्ली में है रोड सडक दिल दिल्ली में है यह 10 है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तो क्या बोलोगे हाइवे दिल्ली में है एंटिवाइटिक दिल्ली में है टेक्टर दिल्ली में है मोसम दिल्ली में है आरवेट दिल्ली में है और रोड दिल्ली में है चेडियागर दिल्ली में है हम इसी भाग में Static GK का तीसरा भी भाग पढ़ रहे हैं इसी वीडियो में ठीक है देखते हैं आगे उसमें कितने कुछ चाहिए सामान ग्यान मिक्स प्रस्ण मतलब Static GK का हम भाग तीन भी इसी वीडियो में पढ़ रहे हैं भाग दो और तीन एक ही वीडियो में है न तो इसमें क्या पढ़ने वाले हैं कि सतना नदी पर इस्तित परयोजना कि सतला ज नदी पर कौन-कौन सी परयोजना कुछ बरसाओं के नाम पढ़ने वाले हैं जैसे के काल वैसागी कहां पर होती है नार वैस्टर कहां पर होती है मेंगो सावर कहां पर होती है टी सावर कहां पर होती है समझके अगला है कि बुद्ध के अनिवाई सासक कौन-कौन से थे ठीक है चंदरगुप्त दुती के नौरतन कौन से थे अ साथ कुश्चन पढ़ना है हमें और सब अपने आप में complete तो पहला देखते हैं कि 17 नदी पर इस्तित परियोचना आपको एक ट्रेक याद रखना है नाई को भासा आती है भाई अपने ग्रहाकों से अच्छे से बात करने वाली भासा आती नाई को तो ना से बना नात्वा जा परियोचना, सा से बना सरहिंद परियोचना और सा से बना कि ये सारी सतलज नदी परे अब हमने नाम तो जान लिए देखो नात्वा जाकरी, इंद्रा गांदी नहर, कोल्डेम, भाकडा नांगल और सरहिंद अब हमें जानना है कि कौन-कौन से राज्य में है तो आपको ऐस बोलना है हिमाचल, हराही पंजाब, हिमाचल, हराही पंजाब, बोले बहुत हिमाचल, हराही पंजाब हो गया, आप लास्ट में हर्याना पढ़ लेती है, तो मतलब नात्वा जाकरी परियोजना हिमाचल में है, इंद्रा गांदी नहर परियोजना हराही पंजाब से क्या ब को कैसे पहले ये तो समझ गए ना के नाथपा जाकरी, इंद्रा गांधी नहर, कोल्डें, भांकडा नांगल, और सारंहिंद इस सबसत लज्पी्ट अब उनकी राज जियाद रखना है तो ऐसे बोलना है हिमाचल हराही पंजाब ले बहुत हिमाचल हिमाचल हो गया आप हर्याना भी पढ़ लो तो लाश्ट वाला क्या हो जाएगा हर्यान ठीक है कुश्चन नमबर दो बात करते हैं बर्सा के बारे में अब जैसे आपने देखा होगा कुछ टाइम पहले बच्चों से पूछा जाता था कि आप क्या कर रहे हो तो हर कोई कहता कि सर मैं B कर रहा हूँ कैसे पड़ोगे सको B केसा काणा अब CMT की तयारी कर लो जैसे PMT होता ऐसी हमने नया बना दिया CMT बोले B कैसा काना CMT करो B से बना बंगाल E से बना पूर्वी भारत E से इश्ट मतलब पूर्वी भारत K से बना करनाटक S से बना दच्छन भारत मतलब केरल और A से बन गया असम ये तो हमने जगयों के नाम जान लिए अब बर्साओं के नाम जान लेटें, का से बन जाएगा कालवेसा की, ना से बन जाएगा नारवेस्टर, सी से बन जाएगा चेरी बलासम, एम से बन जाएगा मैंगो सावर मतलब आमर बर्सा, और टी से बन जाएगा टी सावर मतलब चाय बर्सा, ये तो हमने लिख दिये, ठी करनाटक में चेरी बिलासम और दच्चिन भारत केरल में आमर वर्षा और असम में चाय वर्षा ठीक है तो यहीं पर ट्रिक पढ़ना है बोले B कैसा काना CMT की तईयाई करो बंगाल कालवे साकी पूर्वी भारत नारवेस्टर करनाटक चेरी बिलासम दच्चिन भारत मैंगो स और असम टी साबर ठीक है ध्यान से समझा करो ट्रिक को अगला बुद्ध के अन्याई सासक अगला कुश्चन क्या है बुद्ध के अन्याई सासक तो आपको ट्रिक कहना है बापू B से वन गया बिम्बिसार A से वन गया असोख P से वन गया प्रसेंजीत और U से वन गया उद बिम्बिसार असोग प्रसेंजीत और उदायन बुद्ध की अनिवाई सासे ठीक है यहां तक आगे बात करते हैं चंद्रवुप्त दुती के नौरत अब पहले ट्रिक समझो जैसे हम आग साधी जोहां में देखा होगा आपने कि दोस्तों को पकड़ पकड़ के लाते हैं और नचवाते हैं तो आप ट्रिक को कैसे पढ़ोगे बोले बी के साथ बी के साथ डीजे पर बरहा मीर और छपड़क को भेजो क्या कहोगे बी के साथ डीजे पर बरहा मीर और छपड़क को भेजो B से वन गया बेतालवट, K से वना कालिदास, S से वना संकू, A से वना अमर्सिंग, B से वना बर्रुची, D से वना धनवंत्री, G से वना घटकपरी, बरहामीर से वना बरहामीर और छप्ड़क से वना छप्ड़ाग यही पर पढ़ लो कैसे ट्रिक पढ़ोगे, बोले B के साथ, DJ पर बरहामीर और छप्ड़क को भेजो, बेतालवट, कालिदास, संकू, अमर्सिंग, बर्रुची, धनवंत्री, गटैकपरी, बरहामीर और छप्ड़क अब अगला कुश्चन अकवर के नौरतनों के बारें बात करते हैं तो आपको ट्रिक कहना है, बोले फैजी, ATM जाओ, FD निकाल लाना, बैट लेना है, तो एक फैजी हो गया, A से अबुल फजल, T से तांचेन, M से मान सिंग, F से फकीरा जुद्दिन, D से मुला दो प्याजा, B से भीरवल, A से अब्दुल रहीम खाने खाना, और T से टोडर म ठीक है, देखा हुआ है कि फैजी, अबुल फजल, तांचेन, मान सिंग, फकीरा जुद्दिन, मुला दो प्याजा, भीरवल, अब्दुल रहीम खाने खाना, टोडर मन, ट्रिक कैसे कहना है, कि फैजी, ATM जाओ, FD निकाल लाना, बैट लेना है, तो फैजी, अबुल फजल, तांचेन, मान सिंग, फकीरा जुद्दिन, मुला दो प्याजा, भीरवल, अब्दुल रहीम खाने खाना, और टोडर मन, ठीक है, अगला कुश्चन हम बात करते हैं, कि काली दास की रचना है, ठीक है, तो आपको ट्रिक कहना है, बोले रगु कुमार बिक्रम को माल अभी मे मेग रितू में देता है, पुस्प बामन, क्या कहोगे, पुस्प बामन, बोले रगु कुमार बिक्रम को माल अभी मेग रितू में देता है, पुस्प बामन, रगु से क्या बना रगु बंसम, कुमार से बना कुमार सम्भबं, बिक्रम से बना बिक्रमो बर्सियम, माल से ब अभिज्यान सकुंतलम मेग से बना मेग दूतम रितू से बना रितू संगार और पुस्पवामन से बना पुस्पवामन कैसी कहोगे रगु कुमार विक्रम को माला भी मेग रितू में देता है पुस्पवामन रगवंसम, कुमार संभवं, विक्रमो वर्षियम, मालविकागनी मित्रम, अभिज्यान सकुंतलम, मेग दूतम, रितू संघार और पुस्पोबाम देखो दोस्तों जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ आप उसी तरीके से उसी लैमे ट्रिक को पढ़ा करो जैसे मैं बोल रहा हूँ बैसे आप एक दो बार बोला करो, आपको याद हो जाएगा आपको किसी भी टॉपिक पर कोई भी ट्रिक चाहिए मेरे को मेसेज डाल दिया करो मतलब कमेंग कर दिया करो, मैं आपको अगले वीडियो में लिया हूँ अगला संकरा चारे के मठों की बात करते हैं चार दिसाओं के लिए तो आप जानते हो, क्या ट्रिक पढ़ते हैं न्यूज उत्तर पूर्व पश्यम और दच्छ आपको आगे कहना है कि बद्री पूरे द्वार स्रंगारे बद्री पूरे द्वार स्रंगारे आगे बोलना है बोले जोती गावे सार्दा स्रंगारे मतलब जोती गाती रहती है और सार्दा स्रंगारती रहती है तो सबसे पहले तो हमने लिख दिया उत्तर पूर्व पश्यम और दच्छ बद्री से बना बद्रीनाथ फिर पूरी से बना उसी क्रम में लिखना है पूरी से बना पूरी द्वार से बना द्वारेका उसरंगारे से बना सरंगे यह मंदेर हो गए ठीक है कि बद्रीनाथ पूरी द्वारेका उसरंगे अब पीट तो उसी क्रम में लिखेंगे हम स्रंगारे से बना के दच्छन में स्रंगेरी पीठे अब ध्यान से पढ़ना है हमें के उत्तर में बद्रीनाथ है वहां पर जोती पीठे और उत्तराखंड में बद्रीनाथ कहा है उत्तराखंड में पूर्व में पुरी है और वहां गोबर्दन पीठे और कहां पर रहें ये कोडिशा में पश्य में द्वारिका है वहां सार्दा पीठे और यहां पर है गुच्रात में दच्छन में स्रंगेरी है और वहां स्रंगेरी पीठे और यहां पर है मैसूर करनट दोस्तो हमने इस वीडियो में सामान निग्यान मिक्स प्रस ने जो स्टेटिक जीगे के चल रहा है उसके हमने भाग दो और तीन लिए हैं अगले वीडियो में कल भाग चार पढ़ेंगे दोस्तो आप देखेंगे मेरा 20 मिनिट का वीडियो है आप देखना अनुभब करना कि 20 मिनिट में कितना ज़्यादा पढ़ाया गया है आप बस ये की बात का महत्तो समझा करो कि कितने कम समय में कितना ज़्यादा पढ़ाया जाता है आप चैनल पर जाके देखना सारे वीडियो देख लेना किसी भी वीडियो में आपको टाइम में और क्वालिटी में जो डाटा पढ़ाते हैं उसमें कोई भी कमी नहीं मिले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो आपने अभी तक चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सस्क्राइब कर लेना दोस्तों तक लिंक सेर किया करो आप टाइमिंग का महत तो समझा करो कि कहां पर अच्छा डाटा पढ़ाया जाता है और कम समय में पढ़ाया जाता ह मिलते फिर कल अगले वीडियो में धन्यवाद